वस्ट बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स, आबुलेन, मेरट नमस्कार मैं राहूल हुट्डा और आप देख रहे हैं FirstByte.team शुकरवार को मेरट के शेत्रिय कारियाल्य भारतिय स्टेट बैंक में ग्रहक मिलन कारेकरम कायोजन किया गया कारेकरम के दोरान मेरट मंडल के उप महाप्रबंदक दीपक कोशिक एवं शेत्रिय परबंदक अनियल दिवानी ने कारियल एस्थित सभागार में पत्रकारों से बातचीत में बताया कि भारतिय स्टेट बैंक ने देश भर में शुकरवार को योनो एप की दूसरी अनिवर्सरी दिना की किस नवंबर से 25 नवंबर तक मनाई जाएगी मैं जैसा बताया कि हमारे बैंक में योनो करके एक डिजिटल अप आच्छे लगबग क्योंकि इसकी ये सेकिंड अनिवर्सरी है हमने दो साल पहले लाँच की थी जैसा आपने कहा एक चोटा बैंक है इन दो मुबाइल आपको अपने अकाउंट की कोई इन्फरमेशन किसी भी कोई अगर पैसे ट्रांसफर करने हूं चाहे बैंक के अंदर या किसी दूसरे बैंक में अगर आपको कोई प्री अप्रूट पर्सनल लोन्स चाहिए आपको कोई भी क्रॉस सेलिंग वाली चीज़े चाहिए बिकॉज जो हम स्टेट बैंक की बात करते हैं तो स्टेट बैंक के बहुत सारे सबसेडरी हैं वी आरा फाइनाशिल कॉंगलोबरेट हम फाइनाशिल एडवाइस देते हैं हर चीज़ के लिए वो सारे प्रड़क्स इसके अंदर मिलते हैं और सिर्फ इस एप को यूज़ करके अब वो सारी की सारी चीज़ें अब म्यूचल फंड खरीदने की बात करें य किसान के लिए हो सब लोगों के लिए अवेलिबल हैं किसानों के लिए जैसे हमने बताया एक तो योनो मंडी करके जो इसके अंदर अवेलिबल है तो किसानों को मार्केट में किस चीज़ का क्या प्राइस चल रहा है वो सब मिल जाता है इवन वेदर का क्या फोरकास्ट है Now, weather forecast की जब हम बात कर रहे हैं, we are not talking की एक या दो दिन के लिए, but even from a long perspective, क्योंकि अगर कोई उनको decision लेना है कि हम क्या चीज़ भुगाना चाते हैं, उस तक के लिए वो help मिल जाती है, उसके अलावा, you know, krishy, इस अप के अंदर available है, जिसके थुरू वो अपने loans के लिए apply कर सकते हैं, gold loans available हैं, तो किसान के लिए जैसा हमने बताया, अगर आप पूरी market में जाएंगे, वोई भी bank नहीं है, जो इतनी सारी features या facilities सिर्फ एक अप के थुरू किसानों को दे रहा हूँ. इस अप को यूज़ कर रहे हैं, इस अप को यूज़ कर रहे हैं, इस अप को शहर भर में रवाना किया गया, इने रिक्षाओं द्वारा शहर भर में एप की जानकारी लोगों तक सरल तरीके से पहुचाए जाएगी, इन जानकारी में शामिल होंगे जैसे की बैंकिंग, शॉपिंग, टिकेटिंग, इन्वेस्टमेंट और बिना एटियम के कैश किस तरीके से निकाला जा सकता है और किस तरीके से इन योजनाओ का लाब, घर बैठे लोग उठा सकते हैं.